गुड मॉर्निंग थर्ड ईयर हम आज आपका फर्स्ट पेपर स्टार्ट करने जा रहे हैं। जैसा आपको पता ही है कि जोलॉजी के आपके तीन पेपर होते हैं और उसमें जो पहला पेपर है वो कॉर्डिट्स का पेपर है। पहला पेपर है जो कॉर्डेटा का पेपर है और उस फर्स्ट पेपर का जो सिलेबस है, जो उसके तीन पोर्शंस हैं या जो आप जिन्हें आप सेक्शंस कहते हैं, तीन सेक्शंस हैं, उसमें यूनिट वन जो है वो प्रिमिटिव कॉर्डेट्स के बारे में है। फाइलम कॉर्डेटा के जो प्रिमिटिव मेंबर्स हैं, जो हर्डमानिया है, ब्रेंकियोस्टोमा है, उनके बारे में है। और उसमें पेट्रोमाइजोन का एक चैप्टर है, हेमिकॉर्डेटा, यूरोकॉर्डेटा और सिफिलोकॉर्डेटा की एफिनिटीज़ है और हर्डमानिया के लार्वा की स्टडी है। बी सेक्शन जो है उसमें आपके पांचों रिप्रेजेंटेटिव एनिमल्स हैं, जैसे फ्रॉग, Amphibia में फ्रॉग है और रेप्टिलिया में वेरेनस है और लेबियो है फिशेस में, और आपके मैमल्स में जो है रेट है और जो बर्ड्स हैं उनमें पिजन है। तो इन पांच एनिमल्स की आपको स्टडी करनी है। और जो सेक्शन सी है वो थोड़ा सा कॉर्डेट एडेप्टेशंस के बारे में है कि कॉर्डेटा में डिफरेंट काइंड के एडेप्टेशंस, अनुकूलन किस प्रकार से पाए जाते हैं जिससे कि वो आसानी से या ज़्यादा अच्छे तरीके से यहाँ पर एनवायरनमेंट में सर्वाइव करता है। तो उसी में से एक चैप्टर है parental care in Amphibia, उसके बारे में हम आज यहाँ पे सेक्शन सी का एक चैप्टर जो है वो आज यहाँ पे स्टडी करने जा रहे हैं, parental care in amphibia. Amphibia आप जानते हैं क्या होता है Amphibia. Amphibia वो एनिमल्स हैं जो कि लैंड पर भी रहते हैं और पानी में भी पाए पाए जाते हैं, मतलब वो बीच बीच में पानी में भी जाते हैं लेकिन वो आसानी से धरती पर भी सर्वाइव कर जाते हैं। इनके बाद वाले एनिमल जो रेप्टिलिया आए वो टेरेस्ट्रियल हैबिटेट के थे, मतलब वो आसानी से लैंड पे रहते थे। एम्फीबियंस वो हैं जिन्हें कि बीच बीच में पानी में जाना पड़ता है। हिंदी में हम इन्हें कहते हैं उभयचर। ये दोनों जगह रहते हैं, लैंड पर भी और वाटर में भी। और जो जनरल एम्फीबियन जिन्हें हम बहुत अच्छे से जानते हैं वो है फ्रॉग और टोड्स। जो मेंढक हैं उन्हें हम बहुत अच्छे से Amphibia के मेंबर के रूप में जानते हैं। अब बात आती है जिसकी हम आज बात करने जा रहे हैं कि इनमें ये पैतृक रक्षण किस प्रकार का पाया जाता है, parental केयर किस प्रकार का पाया जाता है। तो सबसे पहली चीज़ तो यही है कि parental केयर होता क्या है। किसी भी प्रकार का पेरेंटल बिहेवियर, ऐसा बिहेवियर जो कि अपने ऑफस्प्रिंग्स की को की फिटनेस को, ऑफस्प्रिंग्स के जीवन को इंक्रीज़ कर दे, उनके लिए इजी बना दे, वो सारी चीज़, वो केयर, सारा व्यवहार या वो सारी केयर जो है वो parental केयर के अंतर्गत आती है। मतलब उनके किस प्रकार से वो देखभाल करे जिससे कि वो आसानी से सर्वाइव कर जाए, उनके शिकार होने से बच जाए, उनकी फूड फीडिंग की पूरी व्यवस्था करे, ये सारी चीज़ें जो होती है ये parental केयर के अंतर्गत आती है।
Parental care काफ़ी कॉमन है, जैसे फिशेस की अगर हम बात करें तो parental care 25 percent common है, लेकिन यहाँ इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है कि parental केयर यहाँ पे मेल्स के द्वारा देखने को मिलता है। मेल मेंबर जो है वो बच्चों की या अंडों की देखभाल जो है, आने वाली ऑफस्प्रिंग्स की देखभाल जो है मेल मेंबर करता है। फिर अगर हम Amphibia आएँ तो यहाँ पर भी कॉमन है, 18 परसेंट सैलामेंडर्स, 6 परसेंट फ्रॉग्स और टोड्स में जो है parental केयर पाई जाती है और दोनों ही पेरेंट्स parental केयर में हिस्सा लेते हैं, दोनों पेरेंट्स में पार्टिसिपेट करते हैं। रेप्टाइल्स में ये अनकॉमन है, अगर कहीं पाई जाती है तो वो आ, दोनों पेरेंट्स के द्वारा उसमें पार्टिसिपेट किया जाता है। बर्ड्स में ऑल्सो वेरी कॉमन, सब में ही लगभग पाया जाता है and both the parents are participate in the parental care. Mammals में it is quite common, very common और 100 परसेंट इसमें parental केयर पाई जाती है, अपनी ऑफस्प्रिंग्स की देखभाल की जो है टेंडेंसी वो पाई जाती है। लेकिन यहाँ पर जो है मेनली फीमेल्स पार्टिसिपेट करती हैं parental केयर में, बच्चों की देखभाल में फीमेल का योगदान जो है वो ज़्यादा होता है। तो ये बात यहाँ पे एक जनरल हम एनिमल किंगडम में किस प्रकार से parental केयर देखने को मिलता है उसके बारे में हमने बात की। फ्रॉग का लाइफ साइकिल अगर हम देखें तो हम जानते हैं कि फ्रॉग में एग, एग से फिर एम्ब्रियो, और आपने फर्स्ट ईयर में फ्रॉग की पूरी जो है डेवलपमेंटल बायोलॉजी स्टडी की है तो वहाँ आपने देखा है कि किस प्रकार से वो अलग अलग मेटामॉर्फिक स्टेज से होता हुआ फाइनली जो है टेडपोल में कन्वर्ट होता है और पहले वो इनसाइड the water development होता है और बाद में वो पल्मोनरी ब्रीथिंग उसमें स्टार्ट हो जाती है और वो पानी से बाहर भी आ जाता है और टेडपोल फ्रॉग फाइनली कन्वर्ट हो जाता है एडल्ट फ्रॉग में और अब वो पानी से बाहर वाली ज़िंदगी आसानी से जी सकता है, बाहर भी वो श्वसन की प्रक्रिया कर सकता है। Amphibia को हम जानते हैं, हमने तीन क्लासेस में बांटा हुआ है, एन्यूरा, यूरोडेला एंड एपोडा। इसके जो कंप्लीट मेंबर्स हैं हमने इनको तीन जो है ग्रुप्स में बांटा हुआ है, एन्यूरा, यूरोडेला एंड एपोडा। एन्यूरा में फ्रॉग्स और टोड्स आते हैं, जैसा आपको इसमें यहाँ पे दिखाई दे रहा है। एपोडा में एक थाविश वगैरह ऐसे वाले जो एम्फीबियंस हैं ये लोग आते हैं। यूरोडेला में जो है सेलामेंडर्स, न्यूट्स, ये सब चीज़ें जो है वो आती है। ये सब बातें आप फर्स्ट ईयर में जहाँ आपने Amphibia का क्लासिफिकेशन पढ़ा वहाँ पे आप पढ़ चुके हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे parental केयर इन एन्यूरा में। एन्यूरा में किस प्रकार से parental केयर पाई जाती है। एन्यूरा की पेरेंटल parental केयर में आ, नेस्ट और नर्सरी फॉर्मेशन के द्वारा, मतलब छोटे छोटे घोंसले या छोटी छोटी जगह जो है वो बनाई जाती है अंडे देने के लिए, उनके द्वारा प्रोटेक्शन पाया जाता है। पहला जो पाया जाता है वो पहला प्रकार जो है parental केयर का, which is protection by means of nest और नर्सरीज। एक प्रकार जो ये भी पाया जा सकता है कि पेरेंट्स के द्वारा बच्चों की डायरेक्ट नर्सिंग की जाती है, डायरेक्ट देखभाल की जाती है। और इसके अलावा इनमें विविपैरिटी भी पाई जाती है, वो भी इनमें एक parental केयर का एग्जाम्पल है। वीवीपैरिटी क्या होती है? वीवीपैरिटी मतलब बच्चे देना। बेसिकली they are oviparous, अंडे देते हैं, लेकिन कहीं कहीं पे बच्चे दिए जाते हैं। तो इंटरनल बॉडी ही बच्चे देने दिए जाने तक की स्टेज तक का जो डेवलपमेंट है वो इंटरनल द बॉडी होता है, इनसाइड द बॉडी होता है, तो उनकी केयर जो है वहाँ पर हो जाती है। तो पेरेंटल केयर में तीन तरह से देखी जा रही है, बाय मीन्स ऑफ नेस्ट और नर्सरीज, बाय डायरेक्ट नर्सिंग और बाय वीवीपैरिटी। सबसे पहले प्रोटेक्शन बाय नेस्ट नर्सरीज और शेल्टर्स। तो इसमें क्या होता है कि साइट सिलेक्शन किया जाता है। मैनी एम्फीबियंस, कई सारे एम्फीबियंस जो है moist micro habitats, micro habitat से मतलब है कि कंप्लीट बड़े हैबिटेट में छोटा-छोटा अलग से हैबिटेट डेवलप कर लेना, जिसे हम माइक्रो हैबिटेट कहते हैं। एनवायरनमेंटल बायोलॉजी में आपने पढ़ा होगा। तो लैंड पे ये एम्फीबियंस जो है मोस्ट माइक्रो हैबिटेट्स डेवलप करते हैं और उनमें अपने अंडे देते हैं। फ्रॉग्स, ट्रॉपिकल फ्रॉग्स और टोड्स जो हैं वो लैंड नियर द वाटर, क्योंकि मॉइस्ट चाहिए तो पानी के पास जो है लैंड पर अपने अंडे देते हैं। ये ट्री फ्रॉग्स भी अपने अंडे जो हैं वो लैंड पे तो नहीं देते, बट लीव्स और ब्रांचेस पे, ओवर हैंगिंग वाटर के ऊपर जो लीव्स और ब्रांचेस हैं उनके ऊपर जो है ये अपने अंडे देते हैं। फॉर एग्जांपल फाइलोमेडुसा, रेकोफोरस, इन लोगों की जो स्पीसीज़ है, इन मेंढकों की या टोड्स की जो स्पीसीज़ है, ये लोग इस प्रकार से साइट सिलेक्शन अपने अंडे देने के लिए करती है। फिर इनमें डिफेंडिंग टेरिटोरियल हैबिटेट पाया जाता है, उनको डिफेंड करने की प्रवृत्ति पाई जाती है, जैसे राना क्लेमिटेंस है, ग्रीन फ्रॉग जो है उसके मेल्स जो है और, और भी कई सारी स्पीसीज़ ये टेरिटोरियल हो जाते हैं और जो है अगर इनको कोई अंडों को नुकसान पहुंचाने की कोशिश करे या इनके उधर आने की कोशिश करे तो ये उसके प्रति अटैकिंग हो जाते हैं, उस पर अटैक करते हैं और इस प्रकार से ये जो गार्ड करते हैं अपने एग्स को। और इसमें मेल और फीमेल दोनों ही पार्टिसिपेट करते हैं अपने अंडों को गार्ड करने के लिए और इस प्रकार से उनको ये बचाते हैं। ये प्रकार का जो व्यवहार है वो टेरिटोरियल हैबिटेट, टेरिटोरियल बिहेवियर कहलाता है। फिर डायरेक्ट डेवलप, डेवलपमेंट में पाया जाता है कुछ टेरेस्ट्रियल और ट्री फ्रॉग्स जैसे आर्थ्रोलेप्टेस, हाइलोडेज, हाइलोमेडुलोसा, इनके एग जो है डायरेक्टली लिटिल फ्रॉग में हैच कर जाते हैं। तो जो लार्वल मोर्टेलिटी है उससे बचाव हो जाता है। बीच में जो अलग-अलग लार्वल स्टेजेस आ रही थी वहाँ पर जो खतरा था उससे बचाव हो जाता है। ये हैचिंग के द्वारा सीधे ही छोटे-छोटे फ्रॉग्स में बदल जाते हैं, मतलब इनमें डायरेक्ट डेवलपमेंट की कैपेसिटी पाई जाती है। फॉर एग्जाम्पल आर्थ्रोलिप्टेस, हाइलोडेज एंड हाइलोमेडुलोसा आदि जो स्पीसीज़ हैं इनमें इस प्रकार से डायरेक्ट डेवलपमेंट भी देखने को मिलता है। फोम के नेस्ट बनाए जाते हैं कई सारे एम्फीबियंस जो है ये कन्वर्ट करते हैं copious mucus secretions into the nest for their young, अपने यंग वंस के लिए ये स्पेसिफिक तरह के सिक्रेशंस के द्वारा नेस्ट बनाते हैं। जापानीज ट्री फ्रॉग जो है रेकोफोरस Skelegally the mating couple dig hole और टनल, छोटे छोटे टनल या होल बनाएगा मेटिंग कपल, उसके अंदर वो अपने अंडे देगा और फिर फ्रोदी मास में वो उसको इन अंडों को छोड़ देगा टू अवॉइड द डेसिकेशन. थोड़ा सा वहाँ पे इस प्रकार का एनवायरनमेंट डेवलप किया जाएगा, मॉइस्ट वाला एनवायरनमेंट डेवलप किया जाएगा कि वो डेसिकेशन से, सूखने से उन अंडे को बचाए। इस प्रकार का जो नेस्ट है वो फोम नेस्ट कहलाता है। मड नेस्ट बनाए जाते हैं। ब्राज़ीलियन ट्री फ्रॉग हाइला फेब जो है, इसके मेल्स जो हैं वो एक होल और नर्सरी मड में, छिछले वाटर में, सेलो वाटर में थोड़ा सा एक जो है कीचड़ नुमा जगह जहाँ हो जाती है वहाँ पे एक नर्सरी या छोटा सा होल बना लेते हैं और उसमें फिर फीमेल जो है अपने अंडे देती है। इसी प्रकार जिलेटिनस बैग्स में भी अंडे दिए जाते हैं। इसमें फायरनलिकस बेरोई अपने बड़े अंडे जो हैं ये एक sausage shape transparent gelatinous membranous bag में दे देता है जो कि फीमेल के द्वारा सिक्रेट किया जाता है और माउंटेन्स स्ट्रीम्स में इसको छोड़ देती है फीमेल सिक्रेट करके, और उस बैग जैसी संरचना में जिलेटिनस बैग ट्रांसपेरेंट जो है उसमें जो है बड़े-बड़े अंडे उसमें रखे जाते हैं। तो इस प्रकार से जिलेटिनस बैग्स में भी अंडों को जो है बचाव के लिए रखा जाता है। अब आप ये जितनी भी बातें हमने की उसके कुछ एक जो डायग्राम्स है वो आप देखिए कि किस प्रकार से जो मड नेस्ट बनाए जाते हैं। ये हाइला फेबर में यहाँ आपको डायग्राम में दिखाई दे रहा है, मड का नेस्ट बनाया है और उसमें अंदर अंडे दिए गए हैं। सिमिलरली रेकोफोरस मैक्यूलेट्स जो है ये अपने सराउंडिंग वाटर में इसने फ्रोदी लिम मूवमेंट से आ, जो है फ्रोदी थोड़ा सा सराउंडिंग वाटर से यहाँ पे एनवायरनमेंट डेवलप किया है और डेसिकेशन से ताकि अंडे बच जाएं, और यहाँ पे उसने प्रेडेटर्स से भी बचा लेता है, वो आ, उनके आँख से भी बचाव हो जाता है, बट अंडे मर नहीं पाते, ख़त्म नहीं हो पाते, अंडे खाते नहीं हैं वो लोग, और इस प्रकार फोम नेस्ट से वो अपने अंडों को फोम नेस्ट में रखता है रेकोफोरस मैक्यूलेटस। सिमिलरली जो ट्रांसपेरेंट जिलेटिनस बैग की हमने बात की वो भी आपको यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं। फ्रिंगिकोलिस के जो अंडे हैं वो जिलेटिनस बैग्स में यहाँ पे आ, रखे जाते हैं। तो इस प्रकार से अलग-अलग प्रकार से यहाँ पे जो है ट्री से थोड़ा सा away from the water trees पे जो है ये नेस्ट बना लेते हैं। हाइलोडीज जो है इनमें ये इस प्रकार की देखने को मिलते हैं। ये ट्री के ऊपर अपना पत्तियों पे जो अपने नेस्ट बनाए हुए हैं और उनमें फिर ये अंडे देते हैं। तो अलग-अलग प्रकार से जो है अलग-अलग तरह से शेल्टर दी जाती है, नेस्ट प्रिपरेशन या नर्सरी प्रिपरेशन की जाती है जिनमें अंडों का बचाव और अंडों को रखा जाता है, उन्हें संरक्षित रखा जाता है। इस प्रकार का parental केयर जो है वो Amphibia में दिखाई देता है। तो आज के लिए इतना ही, और इसके बाद अब हम आगे पेरेंट्स या किस प्रकार से योगदान करते हैं या बाकी के दोनों जो ग्रुप है उनमें किस प्रकार से पाया जाता है उसके बारे में हम parental केयर कैसे दिखाते हैं वो उसके बारे में हम नेक्स्ट क्लास में हाँ बात करेंगे। Thank you.